हाँ जी प्यारे बच्चों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आ, पटना, अलवर, सिरसा, रांची, सीतामढ़ी, हजारीबाग, दिल्ली, नोएडा, पुणे, गुजरात, आप सभी को गुड इवनिंग। और भी सारे बच्चे जितने कनेक्टेड है, किसी का नाम लेना भूल गया तो उन सबको भी गुड इवनिंग। आज हम जीएसटी का बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट करने जा रहे हैं, जर्नल एंट्री। आप सबने फर्स्ट चैप्टर कर लिया, सेकंड कर लिया, थर्ड चैप्टर देखो अभी छुड़वा रखा है क्योंकि थर्ड मैं इसके बाद करा दूंगा। फिफ्थ भी अभी नहीं कराया हमने। तो जर्नल एंट्री की हम बात करते हैं। तो जर्नल एंट्री के अंदर सिंपल सिंपल सारा कर लिया हमने विदाउट जीएसटी। अब जीएसटी की बात करेंगे। जीएसटी के अंदर सबसे पहले टैक्स इन जीएसटी, तो हमें समझना पड़ेगा कि जीएसटी के अंदर के टैक्स हमें इंडिया में टैक्स क्यों है या किसी भी कंट्री में टैक्स क्यों होता है। तो देखो सिंपल सा लॉजिक है, जो आप यूज करते हो रिसोर्सेज, जैसे आप रोड यूज करते हो, आप पार्क यूज करते हो, आप जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको बहुत सारी सब्सिडी दी जाती है, तो ये गवर्नमेंट देती है। तो गवर्नमेंट अपने पास से पैसा कहाँ से लाएगी? तो सिंपल सा लॉजिक होता है कि हम टैक्स को लेते हैं, अपने जितने भी पब्लिक है उनसे टैक्स कलेक्ट किया जाता है और वो फिर दोबारा किस पे खर्च कर दिया जाता है, हमारे जितने भी पब्लिक है उसी के सुविधाओं पे खर्च कर दिया जाता है। इसलिए टैक्स का कॉन्सेप्ट है। एक बच्चे का कॉन्सेप्ट आया कि सर ये टैक्स क्यों लेती है गवर्नमेंट, नोट छाप के कर सकती है ना? नोट नहीं छाप सकते, करेंसी छापने के रूल एंड रेगुलेशन होते हैं, उसी के अकॉर्डिंग छापा जाता है। क्योंकि अगर करेंसी छापने लग गए ज्यादा तो वैल्यू बहुत कम हो जाएगी रुपए की। जैसे कि मैं बताऊं, बाली में या फिर वियतनाम में इंडिया का एक रुपया वहां तीन सौ रुपए के बराबर होता है। यही गलती उन्होंने करी थी, करेंसी छाप दी थी वहां की गवर्नमेंट ने। तो अब धीरे धीरे ठीक हो रहा है। तो टैक्स का मेन पर्पस क्या है? पब्लिक से पैसा इकट्ठा करना और पब्लिक से पैसा इकट्ठा करके पब्लिक के ही सुख सुविधाओं पे खर्चा कर देना, ठीक है ना, उसके फैसिलिटी पे। चलिए, हाँ सर बिल्कुल ठीक है। इंडिया में दो तरीके का टैक्स होता है, एक डायरेक्ट टैक्स होता है। सर डायरेक्ट टैक्स का मतलब, डायरेक्ट टैक्स समझते हैं, जैसे कि मान लो ये राम है, ये राम है, अब ये राम है, इसकी इनकम पचास हजार रुपए साल की है, और एक मोहन है, एक मोहन है, ये मोहन है, इसकी इनकम पाँच लाख रुपए साल की है। अब दोनों की इनकम में फर्क है ना। राम को ना इनकम टैक्स नहीं देना होगा, राम को अगर टैक्स की बात करें तो नहीं देना है, जबकि मोहन को टैक्स देना होगा। तो डायरेक्ट टैक्स होता है कि जैसे मोहन की इनकम है तो मोहन को खुद टैक्स जमा करवाना पड़ेगा, और राम को क्यों नहीं जमा करवाना पड़ा? क्योंकि इसमें ना जो डायरेक्ट टैक्स होता है कि स्पेसिफाइड लिमिट होता है, लिमिट के बाद ही टैक्स को जमा करना होता है। लेकिन कई जगह पे लिमिट नहीं होता, जैसे कॉर्पोरेट टैक्स वगैरह है उसमें तो आप कितना भी कमाओगे टैक्स देना होगा। मैं समझाने के लिए बस बता रहा हूं आपको कि डायरेक्ट टैक्स होता है जिस व्यक्ति के ऊपर टैक्स लगाया जाता है वही रिस्पॉन्सिबल होता है उस टैक्स को जमा करने के लिए, ठीक है। अब इनडायरेक्ट टैक्स की हम बात करते हैं। सपोज करो एक्स वाई जेड लिमिटेड, इसने क्या किया, एक मार्कर बनाया, मार्कर दस रुपए का था, इस पे एक रुपए का टैक्स लगा के कस्टमर को बेच दिया कितने का, ग्यारह रुपए का। ये आप हो, ये आप हो, आपने कितने का खरीदा, ग्यारह का। आपने भले ही टैक्स दिया है लेकिन गवर्नमेंट को नहीं दिया। आपने टैक्स किसको दिया है, जो आप हो, ये आप अपने आप को पहचानो, आपने किसको दिया है टैक्स, सीधा कंपनी को। अब कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो किसको पेड करेगा, गवर्नमेंट को। तो यहाँ पे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है किसको पेड करोगे, गवर्नमेंट को। तो आप रिलेशन समझो यहाँ पे कि जो पर्सन डायरेक्टली गवर्नमेंट को पेड कर रहा है इट मींस डायरेक्ट टैक्स, और यहाँ पे टैक्स दिया इसने है लेकिन ये डायरेक्ट गवर्नमेंट के पास नहीं जा रहा। कौन जा रहा है, पहले कंपनी ले रहा है और कंपनी इसके बिहाफ पे डिपॉजिट कर रहा है, तो इसको बोलेंगे इनडायरेक्ट टैक्स। ठीक है बच्चे, तो हमें समझ में आया कि डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है। चलिए डायरेक्ट टैक्स, डायरेक्ट टैक्स को मैं बोलूं तो इसे इनकम टैक्स के भी नाम से जाना जाता है। इनकम टैक्स, अगर मैं बात करूं इनकम टैक्स तो ये डायरेक्ट टैक्स है, इसका खुद का टैक्स होता है ये, ठीक है ना। अगर कोई व्यक्ति अपना टैक्स भरता है तो उसे इनकम टैक्स बोलते हैं। इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर क्या होगा, जैसे कि आपको मैंने यहां समझाया कि गवर्नमेंट को पेड डायरेक्ट कस्टमर नहीं करता, उसका मीडिएटर कोई कंपनी करता है। तो हमारे सिलेबस में डायरेक्ट टैक्स का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। डायरेक्ट टैक्स का ना हमारे सिलेबस में कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। हमारे सिलेबस में इनडायरेक्ट टैक्स का कॉन्सेप्ट आ गया है पिछले दो साल से, पहले नहीं था। 2019-18 से आया है ये कॉन्सेप्ट। अब देखते हैं क्या इनडायरेक्ट टैक्स क्या है और कि, किस तरीके से काम करता है। इनडायरेक्ट टैक्स में वैट लगा करता था, जिसको हम बोलते हैं value added tax. Sales tax का ही दूसरा नाम है। पहले सेल्स टैक्स हुआ करता था, सेल्स टैक्स, ठीक है। एंटरटेनमेंट टैक्स, मूवी देखने जाते हो तो कई बार गवर्नमेंट को बहुत अच्छा लगता है तो टैक्स फ्री कर देते हैं वो मूवी। तो VAT, sales tax, entertainment tax, service tax, excise duty. जब कोई माल तैयार करते हैं ना मैन्युफैक्चरिंग, तो एक्साइज ड्यूटी लगता है। कस्टम ड्यूटी, जब कभी बाहर से सामान को इंपोर्ट करते हैं तो कस्टम ड्यूटी होता है। इसी तरीके से देखा जाए तो ये बहुत तरीके के टैक्सेस थे जो टैक्स के ऊपर टैक्स लगा दिया करते थे। जो ये मैं यहाँ पे लाइन बता रहा हूं, ये बहुत तरीके के टैक्स हुआ करते थे। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, और भी है कुछ तो मैंने इसमें लिया नहीं है वैसे। गवर्नमेंट ने क्या कहा, बोला इतने सारे टैक्स, इस सारे टैक्सों को क्या करो, हटा दो। क्योंकि पब्लिक बोलती है हम क्या क्या टैक्स दें, हम वैट भी दें, हम एंटरटेनमेंट टैक्स भी दें, हम एक्साइज टैक्स भी दें, हम सर्विस टैक्स भी दें, कितना टैक्स लोगे सरकार हमसे। और बाहर की जो कंपनी इंडिया में आती थी वो भी कहती थी कि सर इंडिया के अंदर टैक्स का जो स्ट्रक्चर है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत जटिल है, बहुत समझ नहीं आता, इसलिए बाहर की कंपनी आना नहीं चाहती थी। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, जैसे इसका रेट सपोज करो फाइव परसेंट था, एंटरटेनमेंट टैक्स मान लेते हैं दस परसेंट, सर्विस टैक्स मान लेते हैं अठारह परसेंट, एक्साइज ड्यूटी मान लेते हैं दस परसेंट, ठीक है। गवर्नमेंट ने क्या करा, बोला कि इन सब टैक्स के वजह से वो बड़े परेशान होते हैं, नाम की वजह से इन टैक्स को हटाओ और इसको एक नाम दे देते हैं हम। गवर्नमेंट ने इसका एक नाम दे दिया और एक नाम क्या दे दिया, GST, goods and services tax. आपसे एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है जीएसटी का फुल फॉर्म, तो गुड्स एंड सर्विस नहीं है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है, ठीक है ना। कई बार आप अपने फ्रेंड से भी पूछना, भाई जीएसटी का फुल फॉर्म बताओ, गुड्स एंड सर्विस टैक्स या सर्विसेज टैक्स, कंफ्यूज हो जाएगा वो। गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स मतलब इन सबको खत्म करो। यहां पे भी दस परसेंट वाला रेट होता है जो टैक्स लगाते हैं हम किसी प्रोडक्ट पे, पांच वाला भी अठारह दस, मतलब है यही चीज सेम है, बस उसको एक टैक्स दे दिया गया ताकि बाहर की कंपनी को इतनी दिक्कत ना हो और आपको भी लगे कि सरकार बस जीएसटी तो ले रही है और थोड़ी ना कोई टैक्स ले रही है। Goods and service tax India में कब अप्लाई हुआ, यह भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। इंडिया के अंदर एक सात दो हजार सत्रह के अंदर इसे ले आया गया था इंडिया के अंदर, एक सात दो हजार सत्रह। डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक सात दो हजार सत्रह को जीएसटी आया, एक सात दो हजार उनचास को हमारा इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट, जिसका सबसे मेन कोर्सेज काफी बच्चे आप करोगे भी, तो ICAI institute of chartered accountant की भी स्थापना हुई थी, और एक सात को डॉक्टर डे भी मनाया जाता है। तीन चीजें हैं इस डेट पे, ठीक है ना। तो हमारा गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स और एक साथ, लेकिन ये ना पूरे इंडिया पे नहीं लगा था।
हमारे इंडिया का अंदर इंडिया तो पूरा है, इंडिया में नहीं लगाया गया था, रीजन बीइंग क्योंकि इंडिया के जितने भी कानून है पूरे इंडिया पे लगता था एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर का लॉ कुछ इस प्रकार से था कि अगर कोई भी जम्मू एंड कश्मीर पे कानून लगाएगा हमारे देश का राष्ट्रपति, तो पहले जम्मू एंड कश्मीर के मुख्यमंत्री से पूछना पड़ेगा। मुख्यमंत्री अगर बोलता है सर लगा दो, तो फिर हमारा राष्ट्रपति वहां लगा सकता है। जब जम्मू एंड कश्मीर को इंडिया में लाया गया था तब ये कुछ रूल, अ, हमारे साथ कंडीशन साइन हुए थे। फिर जब मोदी जी ने लगाया पूरे इंडिया पे, तो जम्मू एंड कश्मीर की मुख्यमंत्री रही थी उस टाइम पे महबूबा मुफ्ती, उसने बोला हम तो नहीं लगने देंगे जी, हम अपने टैक्स को खुद डिसाइड करेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं लगने देंगे। फिर भाई मोदी ने भी बोला, मोदी ने बोला ठीक है भाई आप मत लगाओ, मेरी बात मत मानो, अब बाढ़ आने दो फिर हम देख लेंगे, जब मांगने आओगे पैसे तो हम भी नहीं देंगे पैसे तुम्हें, अर्थक्वेक आने दो, कुछ हो जाए वहां पे नुकसान, कोई प्राकृतिक आपदा नेचुरल कुछ होने दो, फिर हम देंगे आपको, देखना मदद। मैं तो हर देश को हजार करोड़ दो हजार करोड़ देता हूं, आपको भी नहीं दूंगा, देख लेते हैं। महबूबा मुफ्ती ने बहुत सोचा समझा, फिर मानते मानते वो मान गई। और मान गई कब? सत्ते पे सत्ता, सात जुलाई सात सात दो हजार सत्रह में उसने बोला कि चलो जी लगा दो, लगा दो। तो 1 जुलाई 2017 में सिर्फ पूरे इंडिया पे था एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर, और 7 जुलाई 2017 में पूरे भारतवर्ष पे लग गया था ये जीएसटी हमारा, जम्मू एंड कश्मीर भी एक्सेप्ट कर चुका था। बट अब जम्मू एंड कश्मीर हमारे इंडिया का नॉर्मल रूल एंड रेगुलेशन के अंडर आ गया, क्योंकि आर्टिकल 370 जो था, आपने न्यूज वगैरह में सुना होगा, पहले का कानून वो हटा दिया गया। अब जो राष्ट्रपति बोलेगा वो जम्मू एंड कश्मीर पे भी लगेगा, ऐसा कानून आ गया। एमसीक्यू में कुछ क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसके पर्पज से। तो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, और इसका नाम था हमारा, पहले लगा कब था, सॉरी 1/7/2017, और ये Jammu and Kashmir J and K लिख देता हूं, ये सारी चीजें ना थोड़ी सी नॉलेजेबल है। J and K Jammu and Kashmir पे इस दिन से अप्लाई हुआ था। अभी और भी हम चर्चा करेंगे जीएसटी पे कि जीएसटी को क्यों लाया गया। सबसे मेन पर्पस था कैस्केडिंग इफेक्ट, मैं उसको पूरा समझाऊंगा, आप इतने इस पॉइंट्स को नोट करें, फिर मैं इसे मिटा के मैं पूरा समझाऊंगा जीएसटी का पॉइंट अच्छे से, ठीक है ना। तो आप जल्दी जल्दी नोट करिए बच्चे, फिर हम अगले कॉन्सेप्ट पे चलेंगे, ठीक है। नोट करिए एक बार आप। हाँ जी, तो थोड़ा सा रीजन हम देखते हैं जीएसटी का, क्योंकि काफी सारे बच्चे जीएसटी का कर भी लेते हैं, जर्नल एंट्री कर भी लेते हैं, लेकिन मेरा मेन पर्पस है बेस पता होना चाहिए। कोई अगर आपसे पूछ लेता है, क्योंकि आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो, और आपसे कोई पूछ ले भाई जीएसटी का मतलब बताओ और आप अच्छे से ना बता पाओ, तो कहीं ना कहीं हमारे स्ट्रीम, हमारे कॉमर्स बिरादरी की बेइज्जती है उस टाइम पे, मैं कहूँ तो। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप मेरे से पढ़ रहे हो तो मैं डेप्थ बिल्कुल स्टार्टिंग में लेके चलूंगा, ठीक है। अब मैं पहले बिफोर जीएसटी की बात बताता हूं। बिफोर जीएसटी मैं ये समझाता हूं। मान लेते हैं एक प्रोडक्ट बनाया एक्सवाईजेड ने, एक्सवाईजेड लिमिटेड कंपनी का नाम है, इसने एक प्रोडक्ट बनाया और प्रोडक्ट हमारा जो बनता है वो किस तरीके से, सबसे पहले मैन्युफैक्चरर होता है, मैन्युफैक्चरर से जाता है हमारा होलसेलर पे, होलसेलर से जाता है हमारा रिटेलर पे, और रिटेलर से जाता है कस्टमर पे। फाइनली ये आप हो जो सामान खरीदता है। होता क्या था, मैन्युफैक्चरर जब सामान को बनाता था तो यहां पे भी टैक्स लगता था। मान लेते हैं कि इसने एक सौ रुपए का सामान बनाया और टैक्स का रेट मैं मान रहा हूं सिंपली टेन परसेंट, ठीक है, टेन परसेंट मान रहा हूं। सौ रुपए का एक सामान बनाया तो सौ रुपए का सामान इसको बेचेगा तो इनडायरेक्ट टैक्स है, तो ये जो होलसेलर है इसके लिए कस्टमर होगा, तो ये क्या करता था मैन्युफैक्चरर, जो मैन्युफैक्चरर था इसके ऊपर टैक्स लगाता था। टैक्स लगा दिया इसने सौ रुपए पे दस रुपए, ये टैक्स है, ठीक है, इसने टैक्स लगा दिया। अब ये टैक्स सारा सामान कहां पे चला गया, ये ये चला गया। इसको सामान कितने का मिला, एक सौ दस का, ठीक है ना। एक सौ दस का बाइफिकेशन अगर मैं, मैं लिखूं तो सौ रुपए का उसका प्रोडक्ट था, प्रॉफिट इंक्लूडेड, और दस रुपए का टैक्स था। इस तरीके से इसको एक सौ दस का पड़ा। किसको पड़ा भाई, होलसेलर को, समझना। अब होलसेलर क्या एक सौ दस का ही रिटेलर को बेच देगा? नहीं, क्योंकि इसने भी तो प्रॉफिट कमाना है। इसने इसमें मान लेते हैं कि दस रुपए का प्रॉफिट ऐड किया, दस रुपए का प्रॉफिट, और टोटल कितने का सामान हो गया इसका, टोटल हो गया एक सौ बीस का, है ना। आप मुझे जवाब देना, क्या इस सौ रुपए के ऊपर टैक्स लग चुका है? इस सौ रुपए पे टैक्स लग चुका है या नहीं लगा? जवाब दो, सोचो, क्या इस हंड्रेड रुपीज पे टैक्स लगा या नहीं लगा? आप अपने मन से सोच के बताओ। सर इस सौ रुपए पे टैक्स तो लग चुका है, यहीं पे तो लगा था टैक्स, बिल्कुल। लेकिन दुर्भाग्य की बात पहले की, जीएसटी से पहले की ये थी कि जब सौ रुपए पे टैक्स लग चुका है, नाउ ये बेचेगा रिटेलर को, फिर से ये टैक्स इस पे जोड़ता था और इसके ऊपर टैक्स लगाता था वो दस परसेंट के हिसाब से बारह रुपए। नाउ टोटल हो जाता था इसका एक सौ बत्तीस रुपए, ठीक है ना। तो अब देखो ये जो टैक्स लगाया गया एक्चुअल में लगना पता है किस पे चाहिए था? एक तो इसके अंदर देखो टैक्स है, देखो ना आप यहां पे एक सौ दस रुपए जो था, सौ पे टैक्स लग चुका है, और ये क्या है, ये है टैक्स का अमाउंट।
ये है टैक्स का अमाउंट। तो क्या मुझे समझाना आप, ये टैक्स का अमाउंट है तो हमने 120 कैसे है, इसमें क्या-क्या चीजें जुड़ी हुई है? इसके अंदर जुड़ी हुई है गुड्स कितने का बना था, इसके अंदर जुड़ा हुआ है टैक्स, इसके अंदर जुड़ा हुआ है प्रॉफिट, ठीक है, इसके अंदर जुड़ा हुआ है प्रॉफिट। अब हम क्या करते हैं, इसके ऊपर टैक्स लगा रहे हैं, यानी तीनों चीज जुड़ा हुआ है और इसमें अगर हम टैक्स लगाएंगे तो अल्टीमेटली इस टैक्स वाले पे भी टैक्स लग गया, तो टैक्स अपॉन टैक्स नहीं हो गया। जब 120 में टैक्स ऑलरेडी इंक्लूडेड है तो इस टैक्स पे तो टैक्स नहीं लगना चाहिए, इसके ऊपर भी टैक्स नहीं लगना चाहिए, इस पे पहले दे चुके हैं, इसके ऊपर टैक्स के ऊपर थोड़ी टैक्स लगेगा, सामान पे टैक्स लगाओगे ना, सिर्फ इस पोर्शन पे टैक्स लगना चाहिए। लेकिन बात ऐसी थी, वो कहते थे नहीं जी इसके ऊपर टैक्स लगाओ आप 12 रुपए। तो अगर मैं 120 पे लगा रहा हूं तो मैंने तीनों पे टैक्स लगा दिया, तीनों पे ही मैंने टैक्स लगा दिया। ये सबसे बड़ी समस्या थी। तो इसको बोलते हैं tax on tax, tax upon tax, 132 रुपए। तो ये होता है, वैसे नॉर्मली बोलता, बोला जाता है कैस्केडिंग इफेक्ट। कैस्केडिंग मतलब हम एक ही सामान पे मल्टीपल टाइम पे टैक्स लगा दें, उससे क्या होगा अभी देखते हैं। नाउ ये सामान किसको बेचा जाएगा, ये सामान जाएगा किसके पास, रिटेलर के पास। रिटेलर के पास सामान पहुंचा, वो 132 रुपए का हो गया, ठीक है। अब इस 132 रुपए का अगर मैं बाइफिकेशन बताऊं तो क्या क्या है इसमें, 100 रुपए का सामान, 10 रुपए का टैक्स, फिर से, आ, 12 रुपए का टैक्स और प्लस पिछले वाले का 10 रुपए का प्रॉफिट, तभी तो 132 बना, जोड़ो आप, है ना। नाउ ये अपना प्रॉफिट और 10 रुपए ऐड करता है, इसमें 10 ऐड करता है, कितने हो गए टोटल 142। अब ये 142 पे टैक्स लगा देता है 14 रुपए 20 पैसे, मैं 14 रुपए मान के चल रहा हूं 10% के हिसाब से, ठीक है। ये टैक्स लगा दिया, तो क्या बताओ जब मैं 142 रुपए पे टैक्स लगा रहा हूं तो इसके ऊपर दोबारा लगा, ये टैक्स का अमाउंट है भाई, इसके ऊपर भी दोबारा लगा, ये टैक्स की अमाउंट है इस पे भी, तो इस पे नहीं लगना चाहिए ना, क्यों लगा रहे हो बार बार एक ही प्रोडक्ट पे टैक्स के ऊपर? एक बार इस 10 रुपए पे यहां पे भी टैक्स लगा दिया, फिर आगे 10, तो ऐसे टैक्स पे टैक्स लगा के सामान की वैल्यू क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो टोटल देखा जाए तो 52 और 4 156, और फाइनली ये प्रोडक्ट किसके पास गया, कस्टमर के पास, 156 रुपीस का, और कस्टमर ने पेमेंट कर दिया। तो ये कुछ इस तरीके से चे-, चेन था। तो इसमें समस्या सबसे ज्यादा क्या आई, क्या आपको समझ आ रहा है समस्या, कि हम टैक्स के ऊपर टैक्स लगाए जा रहे थे, ये सबसे बड़ी मेजर प्रॉब्लम रही थी यहाँ पे, है ना बच्चे, ठीक है। तो सर अब जीएसटी आने से क्या फर्क पड़ा, चलो एक बार इसको नोट करो, 110 अच्छे से नोट करना जैसे जैसे मैंने किया है, फटाफट से नोट करिए, फिर मैं जीएसटी आने के बाद क्या फर्क पड़ा मैं उसको समझाऊंगा अभी, आप नोट करिए फटाफट।
हाँ जी, पॉज करके नोट कर लीजिए, कोई बात नहीं, ऑनलाइन में यही फैसिलिटी तो है, टीचर आपके हिसाब से चलता है। चलिए इसे मिटा देते हैं, मिट गया, ये लो मिटा दिया। आप सब एकदम स्मार्ट हो गए हो, स्मार्ट मोबाइल फोन की तरह। अब हम बात करते हैं आफ्टर जीएसटी, है ना, आफ्टर। अभी जीएसटी क्या है ये तो समझा ही नहीं कैसे लगेगा, हम तो बस छोटी-छोटी बातें सीख रहे हैं जो कि जरूरी है। ऐसा क्यों हुआ, आगे चल के आपको शायद हेल्प मिले और आप याद करोगे कि सर ने बताया था। मैन्युफैक्चरिंग, होलसेलर और ये रिटेलर, हमारा रिटेलर भाई साहब, और ये आप भाई साहब कस्टमर, ठीक है, आप कस्टमर। हुआ क्या कि जीएसटी आने के बाद पहले सामान एक सौ वन फिफ्टी सिक्स का मिला था, ये याद रखना, ठीक है। जीएसटी आने के बाद इसने सौ रुपए का सामान बनाया, दस रुपए ऐड किए और सामने वाले पर्सन को बेच दिया एक सौ दस का। सामने वाले पर्सन ने एक सौ दस रुपए का करा काम। इसके बाद हुआ क्या, सामने वाले भी अपनी इच्छा जाहिर करता कि मैं भी प्रॉफिट ऐड करूंगा, तो ये लो भाई प्रॉफिट ऐड कर लो। अब बताओ एक सौ दस रुपए पे तो टैक्स लग चुका है, तो इस पे क्या टैक्स लगना चाहिए क्या? एक सौ दस रुपए पे पहले ही टैक्स लग गया तो नहीं लगना चाहिए। तो जीएसटी में बहुत सोच विचार के बाद ये कॉन्सेप्ट आया, बोला गया कि भाई इसके ऊपर टैक्स तो नहीं लगना चाहिए। तो उसने बोला कि आपने सिर्फ दस रुपए तो एडिशन किया है, वैल्यू ऐड कितना किया है दस, तो आपका भले ही एक सौ बीस का प्रोडक्ट है बट आपको जो जीएसटी देना पड़ेगा, जीएसटी यानी टैक्स जो देना पड़ेगा वो देना पड़ेगा ओनली वन रुपए सिर्फ इस पे। प्रोडक्ट कितने का हो गया एक सौ इक्कीस का। पहले कितने का हो रहा था? पहले हो रहा था हमारा इस एक सौ बीस पे टैक्स लग के एक सौ बत्तीस का, अब कितने का पड़ा इसको एक सौ इक्कीस का। अब आप कुछ बच्चों बोले सर ऐसे तो गवर्नमेंट का नुकसान हो गया। गवर्नमेंट का नुकसान कुछ नहीं है, गवर्नमेंट का फायदा है, बाहर से इन्वेस्टर आएंगे तो और टैक्स बढ़ेगा उसका, ठीक है ना। अब इसके बाद चलिए चलते हैं हम, चलते हैं हम रिटेलर के पास। रिटेलर बोलता है मुझे पड़ा भाई एक सौ इक्कीस का सामान, मैं भी इसमें अपना प्रॉफिट जोड़ लेता हूं, अपना प्रॉफिट दस रुपए जोड़ता हूं, ये लो हो गया कितने का एक सौ इकतीस का, और चलो टैक्स भी जोड़ देते हैं जीएसटी, तो एक सौ इक्कीस पे तो पहले ही टैक्स लग चुका है टोटल पे, तो अब जुड़ा कितना है सिर्फ दस, दस के ऊपर एक रुपए का टैक्स, ये लो एक सौ बत्तीस का, एक सौ बत्तीस रुपए, ठीक है एक सौ बत्तीस। नाउ ये फाइनली किसको जाएगा, एक सौ बत्तीस रुपए का सीधा चला जाएगा कस्टमर को। तो देखो देखो टैक्स जब जीएसटी नहीं था तो सामान 156 का पड़ता था और जीएसटी आने के बाद 132 का। फिर क्वेश्चन आता है, सर सामान तो सस्ता हुआ नहीं। अरे उन्होंने प्रॉफिट बढ़ा लिया, दुकानदारों ने पता है क्या करा, टैक्स के पैसे तो बच रहे हैं, उसने क्या करा, ये प्रॉफिट पहले 10 था उसने 20 कर दिया। तो उसने सोचा क्योंकि होता नेचरली ऐसा है, हम कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, हम इसको पॉजिटिवली सोचेंगे, धोखाधड़ी नहीं है। अगर आपको एक पार्ले जी का बिस्किट 4 रुपए का दिया जाता है, ठीक है, या 5 रुपए का है, आपको पार्ले जी का बिस्किट एक 5 रुपए का दिया जाता है, तो आप जब 5 रुपए का खरीद सकते हो तो वाई मैं आपको 4 रुपए का दूं जब 5 रुपए का खरीद सकते हो। तो हमारा टैक्स हमारा बच रहा है, मुझे कम कॉस्टिंग पड़ रही है, तो मैं अपना प्रॉफिट बढ़ा लूंगा। तो यही हुआ कि सामान का रेट कम नहीं हुआ, लेकिन व्यापारियों को बहुत फायदा पहुंचा इसके अंदर, ठीक है। तो ये था हमारा जीएसटी आने के बाद, और वो था जीएसटी तो क्यों लाया गया, यहाँ पे कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं था। तो गवर्नमेंट आपको बार-बार बोलती है ना जीएसटी से आपको सामान सस्ता पड़ेगा, ऐसा होगा वैसा होगा, सिर्फ इस एग्जाम्पल के पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे आपको सामान सस्ता नहीं पड़ा क्योंकि दुकानदार ने प्रॉफिट मार्जिन क्या करा, बढ़ा दिया। सपोज करो 156 का था, अब ये प्रॉफिट 10 रुपए की जगह पे अगर यहाँ पे ये 15 रुपए प्रॉफिट ऐड कर दे तो आपको तो 156 का ही पड़ जाएगा ना, है ना। आपको 156 का 10 की जगह पे आपका ये 25 ऐड कर दे, तो वो सारा सिनेरियो था। चलिए अभी जीएसटी स्टार्ट करते हैं। ओहो नोट करना था ना, चलो पॉज करके नोट करना, ये नोटिंग करो, आप नोटिंग करो, ये एग्जाम्पल होना चाहिए। मैं लिख देता हूं, ये हमारा है मैन्युफैक्चरर, ये होलसेलर, ये रिटेलर और ये कस्टमर। आप नोट करिए क्योंकि ये एग्जाम्पल बहुत हेल्प करेगा आपको। जी सर नोट कर लिया, ठीक है, कर लिया नोट, हाँ जी सर। चलिए हम आगे समझते हैं इसके बाद। अब देखो हमारे इंडिया में, इंडिया में आपने सुना होगा स्टेट है, 29 स्टेट, फिर कुछ ऐसे हैं जो केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी है, कुछ इस तरीके से। अगर इंडिया को हमें चलाना है तो चलाने के लिए हमें दो तरीके के लोगों की जरूरत पड़ी। एक हमें जरूरत पड़ा सेंट्रल गवर्नमेंट और एक जरूरत पड़ा हमें किसका, स्टेट गवर्नमेंट।
स्टेट गवर्नमेंट। दो तरीके के हमें पर्सन की जरूरत पड़ी यहाँ पे, हम समझते हैं इसको। देखो मान लो आपके क्लास में 50 बच्चे हैं, वैसे आपके 48 स्टूडेंट हो सकते हैं, 50 बच्चे हैं, तो आप क्या करोगे? जो आपके स्कूल की टीचर है वो चलो मैनेज कर रही है, एक क्लास टीचर है, एक मैथ्स के टीचर थे 10th class में, वो मैनेज कर रहे थे। 60 हुए, टीचर परेशान होना चालू हो गए, यार 60 बच्चे हो गए, सबका होमवर्क भी चेक नहीं हो पा रहा था। 70 हुए, टीचर और आपकी परेशान चालू, अरे यार 70 बच्चे हो गए, किसी का होमवर्क चेक करने का टाइम मिल रहा। 80 हो गए, अब बच्चे नीचे भी बैठ रहे हैं, डेस्क पे भी बैठ रहे हैं, खड़े भी हो रहे हैं, टीचर भी परेशान, क्या करे नहीं करे, बहुत परेशान। प्रिंसिपल पढ़ा रही है आपको, समझो आपको प्रिंसिपल ही पढ़ाती है, बहुत परेशान है, सोच रही है क्या करूँ क्या करूँ। अब 100 हो गए, अब तो बोला बस इन बच्चों को संभालना मेरे बस की बात नहीं है, या तो मैं इस बच्चों को स्कूल से निकाल दूँ, या दूसरा ऑप्शन है मैं 10th के दो सेक्शन में डिवाइड कर दूँ, जिससे क्या होगा कि अपनी अपनी जिम्मेदारी अपने अपने टीचर समझेंगे। तो प्रिंसिपल ने क्या किया, प्रिंसिपल वहाँ से हट गया, और प्रिंसिपल हटने के बाद क्या करता है, चलो अब टीचर को अपॉइंट करा, और टीचर बोला तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम संभालो, अब मैं तुम दोनों को संभालूँगी। तो ऐसे ही हमारे देश की जो जनसंख्या की बात करें 137 करोड़ के आसपास है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट में क्या हुआ, सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब इस टाइम पे हमारे गवर्नमेंट कौन सा है, मोदी सरकार, मोदी जी। तो मोदी जी हमारे जो है ये सेंट्रल गवर्नमेंट है, जिसको हम पीएम बोलते हैं, प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। और स्टेट गवर्नमेंट क्या होता है, स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट सारी प्रजा, बहुत सारी प्रजा थी यहाँ पे, बहुत सारी प्रजा, ओहो कितने सारी प्रजा, 100, मैं यहाँ पे बना देता हूँ बहुत सारी प्रजा, बहुत सारी प्रजा बना देता हूँ। अब मोदी जी, अरे ये तो, ये लो मोदी जी, ये लो दाढ़ी भी लिया है इनकी, ये हमारे मोदी, मोदी जी, मोदी जी बोलते हैं, यहाँ से आवाज आ रही है मोदी जी को, मेरी हेल्प करो, मेरी हेल्प करो, मेरी हेल्प करो, मेरी हेल्प करो, सब बोल रहे हैं हेल्प करो। मोदी जी तो पागल हो जाएँगे भाई साहब, किस किस की मदद करूँ, मेरे बस की नहीं है। यूपी से आ रहा है मेरी मदद करो, बिहार से आ रहा है मेरी मदद करो, पंजाब से आ रहा है मेरी मदद करो, उत्तर प्रदेश से आ रहा है मेरी मदद करो, और फिर दिल्ली से मेरी मदद करो, सारी प्रजा, इतनी भीड़ लग जाती है। क्या इज इट पॉसिबल कि ये सभी लोगों की समस्याओं को सॉल्व कर पाए? क्या आपको लगता है? आप अपने मन से सोच के बताओ। तो जवाब आएगा सर नहीं कर सकता। इसने बोला भाई स्टेट, इसने बोला कि भाई यूपी वाले रुको, मेरे पास मत आओ, मैं यहाँ पे आपको एक बहुत ही अच्छी गवर्नमेंट देता हूँ, योगी जी को, योगी सरकार, आदित्यनाथ योगी। यूपी के जितने बंदे हैं, यूपी चलो यहाँ से, मेरे पास आने की जरूरत नहीं है, आप जाओ सीधा किसके पास, इसके पास, ये आपकी समस्या को सॉल्व करेंगे। ये सब गए, सर मेरे एरिया में सड़क नहीं है, मेरी गली नहीं बन रही, मेरे पास पानी नहीं है। योगी ने बोला अच्छा वो सब मैं देखता हूं, अभी मैं करूँगा। और उसके बाद मोदी ने बोला योगी तुम्हें सारी रिपोर्टिंग किसको करनी है, हमें करनी है। तो देखो एक मैनेजमेंट का चेन बना है यहाँ पे। अब बिहार के लिए बिहार वाले को भेज दिया, जाओ नीतीश कुमार के पास जाओ, वहाँ से सुन के आना। तो ये योगी जो है वो स्टेट लेवल पे है। अगर योगी कोई कानून बनाता है, अच्छा गली नहीं बनी आपकी, स्ट्रीट नहीं बनी आपकी, सड़कें नहीं बनी, बुलाएगा एमसीडी वाले को, इधर आओ भाई, योगी बुलाएगा इधर आओ, पाँच दिन में सड़कें तैयार हो जाना चाहिए, दस हजार रुपए का फाइन है। अब मुझे बताओ, योगी ने यूपी में बोला पाँच दिन में सड़क तैयार हो जाना चाहिए, नहीं तो दस हजार का फाइन है। क्या दिल्ली के अंदर पांच, पाँच दिन में सड़क तैयार नहीं हो तो वहाँ भी दस हजार का फाइन होगा क्या? नहीं, वो सिर्फ यूपी तक ही सीमित रहेगा। तो ये स्टेट है। मोदी बोलता है जितने भी, जितने भी मुख्यमंत्री है कान खोलकर सुन ले, आपको हर किसी के घर पे बिजली पहुंचानी होगी, आपके पास सिर्फ छह महीने का टाइम दिया जा रहा है। अब भाई साहब मोदी सब कोई लग जाएँगे, छह महीने में बिजली जल्दी जल्दी पहुंचाना है। अगर मान लो कि सपोज करते हैं कि बिहार गवर्नमेंट ने बिजली नहीं पहुंचाई, फिर मोदी बोलेगा इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, मैंने बोला आपने माना क्यों नहीं। तो जब मोदी बोलता है काम करने के लिए तो किसको मानना है? पूरे भारत को। और जब स्टेट गवर्नमेंट योगी बोल रहा था तो किसको बोलना था? सिर्फ उस स्टेट को, ठीक है ना। हमारे आपने पढ़ा है ना टेंथ में राज्य नक्शा भी तो पढ़ा है इंडिया का, आपने मैप अच्छे से आपको आता है बनाना। तो एक सेंट्रल गवर्नमेंट, एक स्टेट गवर्नमेंट। अब इन सब इसने बोला कि हमारी स्ट्रीट बनवाओ, गलियाँ बनवा दो, तो पैसा, पैसा चाहिए ना। इसके बाद इसने बोला कि चलो आ, दूसरे बोलता है कि हमारे यहाँ पे पार्क बनवाओ, पैसा चाहिए। योगी जी फोन करते हैं मोदी को, ट्रिंग ट्रिंग बात कर रहे हैं योगी जी, नमस्कार योग मोदी जी, कैसे हैं आप? मैं एक समस्या है मेरे सामने, मैं सभी जनता की प्रॉब्लम को सुन रहा हूँ, लेकिन पैसे तो है ही नहीं, पैसे भिजवाइए आप मेरे पास जल्दी से जल्दी, मुझे सड़कें बनवानी है, गलियाँ बनवानी है, जल्दी भिजवाइए। मोदी ने कहा अच्छा योगी, चिंता की कोई बात नहीं है, मैं कुछ ऐसी प्लानिंग कर रहा हूँ कि आपको मुझसे पैसे मांगने ही नहीं पड़ेंगे, आप उसका इंतजाम खुद ही कर लोगे। योगी ने बोला है, मैं खुद इंतजाम कर लूँगा, ऐसा कौन सा प्लान कर रहे हो सर आप? फिर मोदी लेके आए जीएसटी, फिर मोदी लेके आए जीएसटी, जीएसटी।
बोला सबसे टैक्स लेते हैं? बोला हाँ जी लेते हैं। तो जो टैक्स लिया जाता है उस टैक्स में क्या करना है आपको कि जैसे मैं अगर 18 परसेंट टैक्स ले रहा हूँ तो आपको 9 परसेंट आपके राज्य में जो डीलिंग हो रही है 9 परसेंट आपको मिलेगा 9 परसेंट मुझे मिलेगा। आपको यानी योगी को, मुझे यानी मोदी को मिलने वाला है। तो 9 परसेंट योगी जी आपको मिलेगा, नरेंद्र मोदी जी 9 परसेंट आपको मिलेगा। तो देखो आपको 9 परसेंट सारी जनता जब टैक्स देगी तो क्या आपके पास पैसा आ जाएगा? इसने बोला हाँ आ जाएगा। तो आप इसमें पैसे से सारी वहाँ की सड़कें बनवाओ, गलियाँ बनवाओ, ये बोला गया। योगी जी ने बोला बहुत अच्छा प्लान है ये तो, अब मैं तो आपसे फ़ोन करके बोलूँगा ही नहीं। अब योगी जब फ़ोन करता था ट्रिंग ट्रिंग, मोदी ने फ़ोन उठाया, हाँ बताओ, बहुत अच्छा चल रहा है सर, आपने बहुत अच्छी प्लानिंग करी, योगी ने बोला। मोदी ने बोला देखा मेरा प्लानिंग काम आया ना, बस इतना पूछ के पैसे नहीं मांगे। लेकिन यूपी में बाढ़ आ गई, कोई काम ही नहीं चल रहा, भूकंप आ गया, सब बर्बाद हो गया। अब बेचारा योगी रोता रोता बोलेगा मोदी को, मोदी जी यहाँ पे तो टैक्स भी नहीं आया, सबके घर बर्बाद हो गए, सबकी फ़सल खराब हो गई, अब क्या जो टैक्स आते थे उस टैक्स से इनकी भरपाई नहीं हो पा रही। मोदी बोलता है अब मैं आऊँगा, मेरे से लो, ये लो हजार करोड़ रुपए, सबकी मदद करो। तो यानी स्टेट गवर्नमेंट, और फिर वो मदद करते हैं, स्टेट गवर्नमेंट अपने राज्य की जितने भी पब्लिक है उसका खुद इंतजाम करती है, सारी जितनी भी फैसिलिटी है उनका। लेकिन अगर किसी कारण से उनके अगर फैसिलिटी का इंतजाम नहीं हो पाता तो क्या करती है सेंट्रल गवर्नमेंट उसकी मदद करने के लिए आती है, क्योंकि लास्ट में हर किसी को किसके पास जाना पड़ेगा, अपने प्रधान के पास ही जाना पड़ेगा, अपने प्रिंसिपल के पास ही जाना पड़ेगा। तो ये सिनेरियो है। तो हमारे इंडिया के अंदर एक सेंट्रल गवर्नमेंट है, एक स्टेट गवर्नमेंट है। क्या समझ में आया? सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट क्या होता है, स्टेट गवर्नमेंट क्या होता है? अभी ज्यादा नहीं समझना कि क्या होता है, मैं धीरे धीरे लेके चलूँगा। इसके बाद कुछ राज्य आया। राज्य क्या बेसिकली इंडिया के अंदर, जैसे कि अंडमान निकोबार, जैसे कि आपका लक्षद्वीप, जैसे कि आपका दमन दीव, जैसे कि आपका नागर हवेली, ये कुछ ना टापू हैं छोटे छोटे से, जहाँ पे लोगों की संख्या अगर मैं बताऊँ तो होंगे एक डेढ़ लाख लोगों की संख्या। अब एक डेढ़ लाख में क्या वहाँ पे मुख्यमंत्री अपॉइंट करूँ, क्या वहाँ पे चुनाव उनाव कराऊं? मोदी ने बोला भाई रहने दो, ये जितने राज्य मैं बता रहा हूँ मैं अभी लिख देता हूँ वो सारे राज्य, जितने राज्य मैं बता रहा हूँ उसको मैं संभाल लूँगा, यहाँ का कोई मुख्यमंत्री नहीं रहेगा। कौन कौन से राज्य वो मैं अभी लिख देता हूँ आपके सामने, देखो ध्यान से आप देखिए।
यूनियन टेरिटरी क्या होता है? जैसे मोदी जी के कुछ ऐसे हैं, मैं इसको थोड़ा सा बता दूं, यूनियन टेरिटरी को हम यूटी भी बोलते हैं, और जो हमारा यूनियन टेरिटरी को हम शॉर्ट में क्या बोलेंगे, यूटी। मैं लिख देता हूं, स्टेट को मैं शॉर्ट में बोलूंगा एस, सेंट्रल को शॉर्ट में बोलूंगा मैं सी, और यूनियन टेरिटरी को शॉर्ट में बोलूंगा यूटी। ठीक है, यूटी। यूनियन टेरिटरी में कुछ ऐसे टापू हैं समुद्र पे, जैसे कि अंडमान, जैसे कि आपका, आपका दूसरे में लक्षद्वीप, चंडीगढ़ हमारा मेन रीजन है, चंडीगढ़ दो जगह की राजधानी है, हरियाणा की भी और पंजाब की भी, इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला ये हम अपने संभाल लेंगे। इसके बाद दमन दीव, ये भी एक गुजरात के आसपास जितने भी टापू हैं वहां पे है, गुजरात में जो समुद्र है। दादर एंड नागर हवेली, जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख, यहाँ की भी जनसंख्या कम है देखी जाए तो। तो मोदी बोलता है भाई यहाँ पे क्या इलेक्शन करवाऊं, अगर बीस हजार लोग हैं इसके अंदर क्या बनाऊं इलेक्शन। आप खुद समझो, आपके क्लासरूम में मॉनिटर बनाया जाता है, ठीक है, मॉनिटर इसलिए बनाया जाता है ताकि in case of teacher absent तो वो देख रेख करे। अगर क्लास में चार ही बच्चे हैं तो क्या मॉनिटर बनाना है? नहीं बनाना, सिंपल सी बात है। तो सेम ऐसे मोदी जी क्या कहते हैं, हमारे मोदी जी, कि इन सब राज्य को तो मैं देख लूंगा, इसकी पब्लिक मेरे पास आती भी है, इसकी अगर पब्लिक आती है मेरे पास, टिक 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 टिक, पब्लिक ने आया, मोदी जी के कान में बोला जी सड़कें बनवाओ, मोदी ने बोला हाँ हाँ मैं बनवाऊंगा। लेकिन यूपी की पब्लिक आती है सड़कें बनवाओ, अरे योगी के पास जाओ आप। तो इसी तरीके से ये सारे के सारे जो है एक तरीके से स्टेट नहीं है, सेंटर का ही पार्ट होता है, यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट कवर करती है। तो यहाँ पे चलाने के लिए मुख्यमंत्री के बजाय गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट गवर्नर को यहाँ पे कर रखा हुआ, गवर्नर जो भी है वो चलाता है इसको। तो इस केस के अंदर लेकिन मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बता दूं वैसे आपके, जैसे कि ये दोनों जो है अब ये दोनों मर्ज हो गए हैं, अब ये दोनों का एक नाम हो गया, ये दोनों मर्ज हो गए, एक जुलाई 2020 के अंदर अमेंडमेंट आया है जुलाई में कि ये दोनों मर्ज हो गए हैं। जम्मू एंड कश्मीर, लेह लद्दाख भी यूनियन टेरिटरी का पार्ट बन गया है अब। तो कुछ पुराने अपडेट्स हो सकते हैं आपके बुक्स में, लेकिन अगर आपके बुक्स में नए अपडेट्स हैं तो ये हो जाएगा। बेसिकली नॉर्मल आपके बुक्स में जो गिवन हो सकता है वो ये पांच गिवन हो सकता है, बाकी छह और सात मैंने एक्स्ट्रा बनाए जो कि अब आ गया अमेंडमेंट, जब आगे फ्यूचर में काम आएगा, और ये दोनों मर्ज हो गया तो टोटल छह हैं जीएसटी के पर्पज से। वैसे दिल्ली भी यूटी का पार्ट है लेकिन जीएसटी के पर्पज से नहीं लिया गया इसको, ठीक है ना? ठीक है सर, ओके सर। तो अब जो टैक्स है, अब जो टैक्स है, अब बताओ अगर टैक्स होता है, इनडायरेक्ट टैक्स की बात कर रहे हैं, अगर टैक्स, अगर गवर्नमेंट को मिलता है टैक्स दस परसेंट, तो बताओ सामान अगर यूपी में बिका है तो क्या सारा 10% ये रख ले या 5 ले जाएगा सेंटर और 5 ले जाएगा स्टेट? ये रहता है हमारा रेशो। गवर्नमेंट ने बोला आधा आधा। स्टेट बोलता है कि सर मैं अगर टैक्स मेरे स्टेट में है, यूपी कहता है 10% मेरे स्टेट में आ रहा है तो मैं क्यों आपको 5% दूं? तो मोदी बोलता है मदद भी तो करता हूं ना मैं टाइम टू टाइम। अभी बाढ़ आया था तो दिए थे ना 1000 करोड़ रुपए, तो मैं रिजर्व बना के रखता हूं। आपके पास ज्यादा पैसे होंगे ना तो आप फिर क्या करोगे, अननेसेसरी खर्च करोगे उसको, इसलिए मैं बचा के रख रहा हूं। तो सेम ऐसे जब कभी भी किसी भी राज्य में सामान बेचा जाए, किसी भी राज्य में, तो आधा पैसा उस राज्य के हिस्से में जाता है जिस राज्य में बिका है, और आधा पैसे किसके पास आ जाता है, सेंटर के पास आ जाता है। ठीक है ना। तो जब सेंटर के पास पैसे आता है तो इसको हम बोल देते हैं सी जी एस टी। समझ में आया? जब स्टेट के पास आता है तो इसको बोल देते हैं जीएसटी, एसजीएसटी। जब यूनियन टेरिटरी में आता है तो ये भी आधा इसको देता है और आधा खुद पे खर्च करते हैं, यहाँ के गवर्नर मेंटेन करता है, तो यूटी जीएसटी। वैसे यूटीआई जीएसटी होता है, लेकिन मैं इसको यूटी जीएसटी अभी बोल रहा हूं, मैं उसको करेक्ट कर दूंगा, ठीक है, चिंता मत करना, गलत नहीं पढ़ाया जा रहा आपको, विश्वास रखो मेरे ऊपर, है ना, ठीक है। अभी तक क्या समझा कि हमारे इंडिया के अंदर सेंट्रल को भी टैक्स चाहिए, स्टेट को भी टैक्स चाहिए और यूनियन टेरिटरी को भी टैक्स चाहिए। सेंटर को जो टैक्स मिलता है उसको सीजीएसटी के नाम से बोलते हैं, स्टेट को जो मिलता है एसजीएसटी और यूटीजीएसटी यूनियन टेरिटरी को। क्यों यूनियन टेरिटरी है ये भी समझ लिया हमने। अब टैक्स का रेट क्या होता है, जो भी रेट होता है आधा आधा दोनों में बढ़ जाता है। अगर मैंने बोला कि जीएसटी 6% ईच, तो इसका मतलब सेंटर का भी जीएसटी आधा होगा और स्टेट का भी जीएसटी आधा रहेगा वहां पे, ठीक है। चलो आप एक बार फटाफट से नोट करो। तो मैंने यहाँ पे आपको सीजीएसटी, एसजीएसटी, यूटीजीएसटी, एक और आईजीएसटी है, उस कॉन्सेप्ट को मुझे बताना है ऐसा क्यों और कब आया, कैसे आया, उसकी बात करते हैं, ठीक है। तो एक बार फटाफट नोट करिए आप इसको। तो नोट कर लिया आपने, आगे देखते हैं हम। अभी क्या देखा हमने, एक था सेंटर जहां पे लगा सीजीएसटी, यानी इसका पैसा किसके पास जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट मोदी के पास। एक स्टेट था जहां पे आपने बोला सर एसजीएसटी है, इसका पैसा मैंने एग्जांपल लिया मोदी के पास।
इसके बाद एक यूनियन टेरिटरी था हमारा यूटी एसजीएसटी, सॉरी यूटीजीएसटी, वैसे तो आई आएगा, हम बाद में डिस्कस करेंगे उस पर। ये भी आपका किस पे जाता है, दोनों, जैसा एसजीएसटी है वैसा यूटीजीएसटी होता है। अगर यूटीजीएसटी में 12% रेट है तो इसका मतलब 6% मोदी को जाएगा और 6% यूटी को जाएगा अपने देखरेख के लिए। अगर यूटी को 6% से अगर उसका भरपाई नहीं होता तब जाके मोदी अपने पैसे देगा इसे। अब जो हमारा टैक्स जो लगता है ना, मान लेते हैं एक स्टेट ये है, ध्यान से सुनना आप इसे, एक स्टेट ये है, ये है दिल्ली। वैसे तो दिल्ली यूनियन टेरिटरी भी है लेकिन जीएसटी के पर्पज से स्टेट है ये दिल्ली। अब दिल्ली के अंदर अरविंद केजरीवाल, इसके अंदर आपको पता ही है कि आए दिन कुछ ना कुछ यहाँ पे कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट होता रहता है दिल्ली के अंदर। तो हुआ क्या, अब यूपी ने सेल किया 100 रुपए के सामान पे एक 10 रुपए का टैक्स लगाया और यूपी ने सेल किसको कर दिया, दिल्ली को। दिल्ली को सामान बेचा 110 रुपए का। अब ये 10 रुपए का जो था, इस 10 रुपए के टैक्स में जो ये हमारा टैक्स है, ये 10 रुपए के टैक्स में क्या होगा, 5 रुपए तो चले गए मोदी को और 5 रुपए चले गए योगी को, योगी को। अब दिल्ली गवर्नमेंट के पास क्या गया, जीरो। ऐसे सिचुएशन में केजरीवाल गुस्से में आ गया और उसने क्या बोला, भाई मुझे मिल ही नहीं रहा और तुम यूपी वाले मेरे राज्य में सामान बेच रहे हो, आज के बाद कोई सामान दिल्ली में आना नहीं चाहिए, मैं सील कर दूंगा बॉर्डर को। जब केजरीवाल ने यह कहा कि मैं बॉर्डर को सील कर दूंगा, इन फ्यूचर में कभी ना कभी तो दिल्ली ने भी बेचा होगा, इसको बेचेगा। जब दिल्ली बेचेगा तो दिल्ली में अगर मान लो 100 रुपए का सामान था प्लस 10 रुपए और 10 रुपए का टैक्स लगा तो दस पांच रुपए जाएगा केजरीवाल के पास और 5 रुपए जाएगा मोदी के पास। अब यूपी गवर्नमेंट कहता है कि मैं भी नहीं बेचने दूंगा, तो ऐसे क्या है कि हमारा जो बिजनेस है वो हो नहीं पाएगा जब एक स्टेट दूसरे स्टेट को बैन करने लग जाए। तो इसमें बहुत ज्यादा समस्या होने लग गई। जब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में सामान जाने लग गया तो बहुत ज्यादा समस्या प्रॉब्लम फेस करने लग गए। एक स्टेट के मुख्यमंत्री दूसरे स्टेट के मुख्यमंत्री आपस में लड़ने लग गए, क्योंकि ये कहता था जब यहां से माल आ रहा है तो मेरा क्या फायदा, तो मैं माल बिकने क्यों दूं। अब ये बोलता था जब यहां से माल आ रहा है तो मेरा क्या फायदा, मैं माल बिकने नहीं दूं। तो मान लेते हैं योगी और केजरीवाल के बीच में इसी बात को लेकर बहस और लड़ाई चलने लग गई। लेकिन ये स्टेट बनाया किसने, सेंटर ने ही तो बनाया स्टेट। सेंटर ने बोला भाई रुको, अगर जो ऐसी सिचुएशन आ रही है तो अगर आज के बाद कोई भी सामान एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बिकेगा तो हमेशा दोनों स्टेट के मुख्यमंत्री लड़ेंगे। तो लड़ाई का समस्या यही है कि टैक्स के लिए लड़ रहे हो ना, तुम दोनों में से किसी को नहीं मिलेगा, वो टैक्स मुझे मिलेगा, लड़ाई खत्म। बनाया मैंने स्टेट है, स्टेट को गवर्न मैं कर रहा हूं, तुम्हारे पास एक के पास पैसे आ रहा है तो दूसरे को दिक्कत है, मेरे पास पैसे आ रहे हैं किसी को दिक्कत है क्या? बोला नहीं। तो अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में सामान बिकता है तो किस स्टेट को पैसा मिलेगा ये कंफर्म नहीं है, लेकिन हाँ किसको पैसा मिलेगा, हमारा मोदी को मिलेगा। इसको बोलते हैं integrated, integrated goods service tax, जिसको नाम दिया गया आईजीएसटी। अगर दिल्ली में ही मान लो, दिल्ली की मैं बात करूं, दिल्ली के अंदर अगर सीपी के अंदर है, कॉनॉट प्लेस से चांदनी चौक में माल बिक रहा है, अगर चांदनी चौक में माल बिकता है कॉनॉट प्लेस से, तो ये तो केजरीवाल का सामान केजरीवाल में ही बिक रहा है, तो यहां पे जो टैक्स होगा वहां दो तरीके का टैक्स लगेगा, एक लगेगा एसजीएसटी और एक लगेगा सीजीएसटी। आप रहते पंजाब में हो और यूपी को माल बेच रहे हो तो कौन सा टैक्स लगाओगे आप? एसजीएसटी नहीं लगा सकते, तब लगाना पड़ेगा। पंजाब से अगर यूपी माल आ रहा है तो आपको लगाना पड़ेगा आईजीएसटी, क्योंकि इसमें आपको टैक्स नहीं मिलेगा। किसको मिलेगा? मोदी को। और उस सिचुएशन में जब सेंट्रल गवर्नमेंट को टैक्स मिलेगा तो आप कहीं ना कहीं आप परेशान होगे। सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कहती है, बाढ़ आने दो मदद तो मैं करूंगा, अर्थक्वेक आने दो मदद तो कर ही रहा हूं, तो चिंता की क्या बात है, पैसे की कमी पड़ती है तो मैं देख रहा हूं ना, आप काम करिए, थोड़े बहुत कम मिल रहे हैं, लड़ाई तो कम से कम खत्म हुआ है यहाँ पे। अच्छा, यहां, यहां पे दो बातें और निकल के आ गई कि एक सामान बिकता है विद इन स्टेट, जो सामान बेचा जाता है विद इन स्टेट उसके ऊपर क्या-क्या चीजें लग सकता है। पहले विद इन स्टेट वाले को हम बोलते हैं intra state sales, intra state sales, sales मान लेता हूं, इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन मान लो, मैं सेल्स लिख रहा हूं, थोड़ा समझ में आएगा, बेचने की बात कर रहा था तो मैं इंट्रा स्टेट। और इंट्रा स्टेट में जब विद इन स्टेट हो तो दो तरीके के टैक्सेस यहां लगेंगे, सीजीएसटी और एसजीएसटी या फिर यूटीएसटी, ठीक है। लेकिन अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चला जाए, यानी अदर स्टेट, अदर स्टेट, तो ध्यान से सुनना आप, अगर अदर स्टेट की मैं बात करूं तो इसे हम बोलते हैं अकाउंटिंग लैंग्वेज में इंटर स्टेट, इंटर स्टेट, इंटर स्टेट। और यहाँ पे सिर्फ एक ही तरीके का टैक्स लगता है जिसका नाम होता है हमारा I integrated goods and service tax, IGST. ठीक है, इसके अंदर क्या लगता है हमारा आईजीएसटी। तो अगर टैक्स के अंदर देखें तो हमने जीएसटी के थोड़ा सा सिनेरियो समझा है, कैलकुलेशन क्या होगा इसके, आ, हमारे अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होगा, इसकी बात बिल्कुल भी नहीं करी। एक बार मैं समिफ कर दूँ इसको सबको कि मान लेते हैं कि जीएसटी जो हमारे इंडिया में कितने तरीके के टैक्स हैं, दो, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। डायरेक्ट टैक्स हम नहीं सीख रहे हैं, हम सीख रहे हैं इनडायरेक्ट टैक्स। बहुत सारे टैक्सेस थे पहले, उसको काट के एक टैक्स लाया गया जीएसटी। अब जीएसटी के अंदर भी अलग-अलग रेट्स होते हैं। अब यहाँ पे कहाँ पे कौन सा टैक्स लगेगा, सेंट्रल और स्टेट। सेंट्रल में जो मिलेगा वो सीजीएसटी और स्टेट में जो मिलेगा एसजीएसटी। अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में सामान बेचा जाता है तो उसको हम बोलते हैं within state, sorry with other state में एक स्टेट से दूसरा, वहाँ पे कौन सा सेल होगा, इंटर स्टेट सेल। और जब एक स्टेट से उसी स्टेट में सामान को बेचा या खरीदा जाता है तो विद इन स्टेट मतलब इंट्रा स्टेट। और इसके अंदर क्या लगता है इंट्रा स्टेट में सीजीएसटी, एसजीएसटी। एक बार फटाफट से आप इसको नोट करिए और मैं इसको लिख देता हूँ साफ-साफ, इसको मैं लिख देता हूँ, आप इसको नोट करिए पहले। नोट कैसे करना है, बस सिंपली कुछ पॉइंट्स लिखना है, या फिर मैं इसे यहाँ से आप एक बार पॉज करके नोट करना, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे साफ-साफ बस, ताकि आप इसको फेयर वर्क कर पाओ। ठीक है, अभी सिर्फ हमने टैक्स के स्ट्रक्चर को समझा है। जब कभी भी सामान बेचूं तो ये दिक्कत नहीं आना चाहिए कि क्या लगने वाला है। तो हमारे पास जो सेल्स है वो दो तरीके के होंगे। सेल्स होंगे हमारे पास दो तरीके के। वो कौन-कौन से दो तरीके के होंगे, या तो सेल्स होगा हमारा, या तो सेल होगा हमारा इंट्रा स्टेट, इंट्रा स्टेट, या होगा इंटर स्टेट, इंटर स्टेट, है ना, इंटर स्टेट। इंट्रा स्टेट का मतलब होता है within state, within state. Example ले लेते हैं, एग्जाम्पल लखनऊ से, लखनऊ से सामान बेचा गया कानपुर, तो लखनऊ भी यूपी में है और कानपुर भी यूपी में है, तो इसे हम बोलेंगे विद इन स्टेट। यहाँ पे दो तरीके के टैक्सेस होंगे, या तो होगा, एक होगा हमारा सीजीएसटी जो सेंटर के पास जाएगा, रेट आधा हो जाता है, और एक हो सकता है एसजीएसटी या फिर यूटीजीएसटी।
ठीक है, वैसे यूटीआई जीएसटी होता है, यूटीजीएसटी अभी के पर्पस के लिए। इंटर स्टेट सेल्स को बोला जाता है other state sales, other state sales. अब अदर स्टेट सेल्स का अगर मैं एग्जांपल लूं, आपने भी लिखना एग्जांपल, भूलो ना, ताकि यूपी से सामान गया, यूपी से सामान गया दिल्ली, उत्तर प्रदेश से सामान बेचा गया दिल्ली में, तो ये अलग स्टेट है, इसको क्या बोलेंगे, इंटर। यहां पे टैक्स कौन सा लगेगा, यहां पे लगेगा integrated goods service tax, IGST। तो हमने आज जीएसटी का बेसिक कंसेप्ट देखा है। अगली क्लास में हम जीएसटी के कैलकुलेशन और जीएसटी के ऊपर कैसे कैसे कैलकुलेशन होगा, किस तरीके से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होगा, डेबिट क्या होगा, क्रेडिट क्या होगा, क्या लाइबिलिटी है, क्या एसेट्स है, इनपुट आउटपुट, वो सब सीखेंगे। तो दो से तीन क्लास लूंगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है आपका चैप्टर, एक फाइनल अकाउंट है, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा जीएसटी से। ठीक है, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। और इसको नोट करके आपको सेंड करना है मुझे टाइम पे, जो टाइमिंग दिया गया है आपको उसी टाइम पे नोटिंग करके मेरे Whats APP नंबर पे आपको सेंड करना है। ठीक है, चलो ठीक है, अब नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you so much.